क्या आप जानना चाहते हो कि आप अपना माइंड कैसे अपने फेवर में काम करा सकते हो? अगर हाँ तो वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही प्रैक्टिकल और बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है हमेशा की तरह। तो आज हम बात करेंगे और हम समझेंगे कि कैसे हम अपने माइंड को अपने फेवर में यूज़ कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा माइंड होता है, जो हमारा दिमाग है, वो एक थॉट फैक्ट्री है जहाँ पे पूरे दिन थॉट्स ही प्रोड्यूस होते हैं। तो इस फैक्ट्री के अंदर जो प्रोडक्शन है वो दो लोगों के अंडर होता है, पहला मिस्टर ट्रायम्फ और दूसरा मिस्टर डिफीट। दोनों ही बहुत ही ओबीडियंट होते हैं। और जो मिस्टर ट्रायम्फ का जो काम होता है वो होता है हमारी जो थॉट फैक्ट्री है उसके अंदर पॉजिटिव थॉट्स को मैन्युफैक्चर करना। वहीं जो मिस्टर डिफीट है उसका काम होता है नेगेटिव थॉट्स को मैन्युफैक्चर करना। ठीक है, तो मिस्टर ट्रायम्फ आपको सारी चीजें वो बताएगा कि आप ये काम क्यों कर सकते हो या फिर आप इस काम में क्यों सफल हो सकते हो, why you can why you will. वहीं मिस्टर डिफीट आपको बताएगा कि इस काम में आप क्यों फेल हो सकते हो, क्यों आप आगे नहीं बढ़ सकते, या इस काम में आप क्यों सक्सीड नहीं हो सकते और why you can not. ठीक है, तो दोनों ही बहुत ही ओबीडियंट होते हैं। अगर सिग्नल नेगेटिव होगा तो मिस्टर डिफीट आगे आ जाएगा और अगर सिग्नल पॉजिटिव होगा तो मिस्टर ट्रायम्फ आगे आ जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप अपने आप को ये बोलो कि आज का दिन बहुत घटिया है, तो आपने सिग्नल नेगेटिव दिया, अब तुरंत मिस्टर डिफीट आगे आ जाएगा और वो आपको सपोर्ट करेगा, वो सारे रीजंस देगा कि आज आपका दिन क्यों बेकार, क्यों घटिया होने वाला है, क्यों आज सेल्स नहीं होगी, क्यों आज मौसम खराब होने वाला है और क्यों बेसिकली आज का दिन बेकार हो जाएगा। वहीं अगर आपने एक पॉजिटिव सिग्नल दिया कि आज का दिन बहुत बढ़िया है, तो तुरंत मिस्टर ट्रायम्फ आगे आ जाएगा और वो इस चीज को, इस स्टेटमेंट को सपोर्ट करेगा और आपको वो सारे रीजंस देगा कि आज का दिन क्यों बढ़िया होने वाला है, क्यों आज मजा आएगा, क्यों आज मौसम बहुत बढ़िया है और आज क्यों ज्यादा से ज्यादा सेल्स और क्यों आज काम करने में बहुत ज्यादा मजे आने वाले हैं। तो अगर आपको कोई यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना है, किसी इंसान से बात करनी है, तो आप ज्यादा से ज्यादा टाइम मिस्टर ट्रायम्फ को यूज करो, क्योंकि अगर मिस्टर डिफीट को यूज करोगे ना तो मिस्टर डिफीट आपको वो सारे रीजंस देगा कि आप यूट्यूब चैनल क्यों नहीं स्टार्ट कर सकते या फिर इस इंसान से क्यों नहीं बात कर सकते या फिर आप XYZ काम क्यों नहीं कर सकते। और मिस्टर डिफीट आपको मदद नहीं करेगा वहां जाने में जहां आप जाना चाहते हो। वहीं अगर आपने मिस्टर ट्रायम्फ को आगे बुला लिया तो मिस्टर ट्रायम्फ आपको बताएगा कि आप अपना खुद का यूट्यूब चैनल क्यों स्टार्ट कर सकते हो, कि क्यों इस इंसान से बात कर सकते हो, क्यों XYZ जो काम है उसमें आप सक्सीड हो सकते हो। तो इसलिए हमारे को कभी ये नहीं बोलना चाहिए अपने आप से कि हमारी जिंदगी खराब है यार, मेरी तो किस्मत ही खराब है। क्यों? आपने अपने माइंड को नेगेटिव सिग्नल दिया, तुरंत मिस्टर डिफीट आगे आ जाएगा और जैसे ही मिस्टर डिफीट आगे आएगा वो फैक्ट्स कलेक्ट करेगा आपको प्रूव करने के लिए कि क्यों आप सही हो और क्यों आपकी जिंदगी और आपकी किस्मत दोनों ही खराब है। तो ऐसा आप अपने साथ बिल्कुल मत करें, क्योंकि ऐसे अंदर आपके अंदर नेगेटिविटी पैदा होगी और वो नेगेटिविटी आपके अगेंस्ट ही काम करेगी, आपके फेवर में कभी काम नहीं करेगी। तो अपने माइंड को कम से कम नेगेटिव सिग्नल्स दो और ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव सिग्नल की देने की कोशिश करो।
और हो सके तो ये नेगेटिव जो वर्ड्स हैं ये अपने आप को अपने अगेंस्ट ना यूज करें, जैसे कि मेरी किस्मत खराब है या मेरी जिंदगी खराब है। So be careful about that. तो मिस्टर डिफीट आपको बताएगा कि आप टॉम को सामान क्यों नहीं बेच सकते, आप टॉम को क्यों नहीं पसंद कर सकते और क्यों आप फेल होने वाले हो या क्यों आप फेल हो गए। वहीं अगर आपने मिस्टर ट्रायम्फ को बुलाया तो वो आपको बताएगा कि आप क्यों टॉम को सामान बेच सकते हो, क्यों आप टॉम को पसंद कर सकते हो और क्यों बेसिकली आप जीत सकते हो, ठीक है ना। सपोज करो आपको कोई काम करना है, अब वो काम छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है, लेकिन आपने जैसे ही वो काम आपका करने का थॉट आया आपके माइंड में, आपने तुरंत नेगेटिव सोच लिया। अब जैसे ही आपने नेगेटिव सोचा तुरंत मिस्टर डिफीट आगे आ जाएगा और आपको वो सारे रीजन देगा कि आप वो काम क्यों नहीं कर सकते, why you will fail और why you can not do that thing. तो चाहे काम वो छोटा हो या बड़ा हो, वो आप काम नहीं कर पाओगे क्योंकि तुरंत आपने नेगेटिव सोच लिया, तुरंत मिस्टर डिफीट आगे आ जाएगा और वो आपको सपोर्ट करेगा कि आप वो काम क्यों नहीं कर सकते। इसलिए मिस्टर डिफीट आपको वहां जाने में मदद नहीं करेगा जहां पे आप जाना चाहते हो। तो समझदारी वाला काम यही है कि जब भी कोई थॉट आए तो आपको सबसे पहले उस चीज के लिए पॉजिटिव सोचना और मिस्टर ट्रायम्फ को बुलाना है, क्योंकि मिस्टर ट्रायम्फ को अगर आप बुलाओगे तो वो आगे आके आपको सारे रीजन सपोर्ट करेगा कि वो आप काम क्यों कर सकते हो। तब एक चीज आपको और भी समझनी होगी कि दोनों में से जिसको ज्यादा काम मिलेगा ना वो आपके माइंड में उतना ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। अगर आपने मिस्टर डिफीट को ज्यादा से ज्यादा काम दिया तो वो आपके माइंड में ज्यादा जगह ले लेगा और आपके माइंड में जो ज्यादा से ज्यादा थॉट्स होंगे वो नेगेटिव नेचर के होंगे। तो जब भी आपको कुछ काम करने का मन करेगा, कुछ हटके काम करने का मन करेगा, तो मिस्टर डिफीट आपको पहले ही बता देगा कि आप ये काम क्यों नहीं कर सकते और वो आपको वहां जाने में बिल्कुल भी मदद नहीं करेगा जहां पे आप जाना चाहते हो। तो समझदारी वाला काम यही है कि आप मिस्टर डिफीट को काम से निकाल दो और जब भी कोई माइंड में थॉट एंटर हो तो आप मिस्टर ट्रायम्फ को यूज करो। लेकिन आप और मैं मिस्टर ट्रायम्फ को 100% ऑफ the time use नहीं कर सकते, ये तो आप और मैं जानते ही हैं। जैसे विराट कोहली है, विराट कोहली की जो क्रिकेट में एवरेज है वो 50 से अबव है, तो 100 तो उसकी भी नहीं है। तो वैसे ही आप और मैं कहीं ना कहीं 0 और 100 के बीच में है। तो सपोज अगर आप 100 में से अभी 20 टाइम्स मिस्टर ट्रायम्फ को यूज कर रहे हो, तो मैं चाहता हूं कि आप इस एवरेज को धीरे धीरे इंक्रीज करो कि 100 में से 30 टाइम्स मिस्टर ट्रायम्फ को यूज करो, फिर 40 टाइम्स, फिर 50 टाइम्स। ऐसे करते करते आपकी एवरेज बढ़ जाएगी और आपके माइंड में ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस होगी वो मिस्टर ट्रायम्फ ले लेगा और आपकी वो मदद करेगा वो सारी चीज़ें करने में जो आप करना चाहते हो, और वो आपको वहाँ पे पहुँचाएगा जहाँ पे आप जाना चाहते हो, क्योंकि वो आपके माइंड में पॉजिटिव थॉट्स को मैन्युफैक्चर करता है। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप अपनी ज़िंदगी में कैसे मिस्टर ट्रायम्फ और मिस्टर डिफीट को यूज़ कर रहे थे, और अब इस वीडियो को देखने के बाद आप कैसे मिस्टर ट्रायम्फ को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने वाले हो। तो आज के लिए बस इतना ही। आपने मेरे को इतना कीमती समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye.